नमस्कार, आप देख रहे हैं AajKiKhabar, आपके साथ में हूं अफीफा मलिक। Bigg Boss के सभी फैंस बेसब्री से रियलिटी शो के ऑन एयर होने का इंतजार कर रहे हैं। ऑडियंस बेसब्री से उस वक्त का यानी 15 अक्टूबर का इंतजार कर रहे हैं जब वो अपने टीवी स्क्रीन्स पर Bigg Boss का नया सीजन यानी कि Bigg Boss 17 देख पाएंगे। शो लगातार चर्चा में है। सलमान खान के शो को लेकर तमाम बातें हो रही हैं। फैंस एक्साइटेड हैं शो को लेकर, चाहे कंटेस्टेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिलना हो या शो की थीम और कॉन्सेप्ट को लेकर एक्साइटमेंट हो, Bigg Boss को लेकर क्रेज हाई है। वहीं इसी बीच Bigg Boss शो को लेकर एक बिग अपडेट आ रही है, जिसके बाद तो जैसे तहलका ही मच गया हो, क्योंकि इस अपडेट ने सभी फैंस को और भी ज्यादा एक्साइटेड कर दिया है। Bigg Boss शो को लेकर कहा जाता है कि चाहे कोई भी सीजन क्यों ना हो, शो में कंट्रोवर्शियल सेलिब्रिटीज की एंट्री जरूर होती है। वहीं इस सीजन को लेकर भी ऐसे ही कुछ कहा जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Bigg Boss सीजन 17 में 90s की टॉप एक्ट्रेस में से एक कही जाने वाली mamta kulkarni की एंट्री हो सकती है। एक्ट्रेसेस की बात करें तो पूजा भट्ट, शमिता शेट्टी, तनीषा मुखर्जी, रिमी सेन और मनीषा लांबा Bigg Boss की पार्टिसिपेंट्स रह चुकी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक mamta kulkarni, जिन्होंने सुपरहिट फिल्म करण अर्जुन में सलमान खान, शाहरुख खान के साथ काम किया था, वो Bigg Boss 17 का हिस्सा बन सकती हैं, लेकिन अभी तक इस बात को लेकर किसी तरह की कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं की गई है। अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर ममता काफी ज्यादा चर्चा में रही हैं। कहा जाता है कि ड्रग्स तस्कर विकी गोस्वामी के उनकी जिंदगी में आने के बाद एक्ट्रेस की लाइफ पूरी तरह से बदल गई। 2000 करोड़ के बड़े ड्रग्स रैकेट के मामले में ममता के पति कहे जाने वाले विक्की गोस्वामी का नाम सामने आया था और इस तरह mamta kulkarni को लेकर भी चर्चा होने लगी थी, लेकिन ममता ने किसी भी ड्रग सिंडिकेट के साथ जुड़े होने की बातों से इनकार कर दिया था। लेकिन ऐसा नहीं है कि उनकी बात पर यकीन कर लिया गया हो। उनके बैंक अकाउंट और मुंबई के फ्लैट को सील कर दिया गया। अभी के लिए इतना ही। जुड़े रहें AajKiKhabar के साथ।